बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों MP BOARD BHOPAL का पशुपालन का 2017 का ये पेपर मैं लेके आया हूं, क्लास 12th agriculture का। बच्चों पशुपालन का ये पेपर है, किस प्रकार के प्रश्न इसमें पूछे गए हैं आपका खुद का आकलन भी कीजिएगा, कितने प्रश्न आपसे बन रहे हैं उस चीज़ का भी अपने आप को लेवल चेक कीजिएगा कि हमारी तैयारी कैसी चल रही है, इस चीज़ का भी पता चलेगा। दूसरी बात यह है कि एक अनुभव भी मिलेगा कि किस प्रकार के प्रश्न जो है एग्ज़ाम में बोर्ड में पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए बच्चों आप लोग अच्छी प्रकार से तैयारी करते रहें। समय बड़ा करीब है आपके एग्ज़ाम का, 17 फरवरी से एग्ज़ाम आपके होने हैं। 25 तारीख को यानी अभी 25 जनवरी को आपके एडमिट कार्ड ऑनलाइन आ जाएंगे। तो आप लोग अपने स्कूल में जहाँ भी पढ़ते हैं वहाँ से अपना एडमिट कार्ड चेक करते सकते हैं, निकाल सकते हैं। ठीक है ना। इस प्रकार की अभी खबरें चल रही हैं कि परीक्षा आगे जा सकती है मार्च अप्रैल में, तो उन पर अभी विराम दिया है माध्यमिक शिक्षा मंडल ने, क्योंकि इस प्रकार से 25 जनवरी को उन्होंने एडमिट कार्ड की बात की है, एडमिट कार्ड आ जाएंगे तो उससे लगता है कि परीक्षा 17 जनवरी से उसी समय हो सकती है। कोरोना का समय है, आप लोग अपने घर पे रहें, सुरक्षित रहें, मास्क लगाएं, सैनिटाइज करें बार बार हाथों को, सुरक्षित रहिए घर पे। ठीक है, और अपनी पढ़ाई रेगुलर रखिएगा। ठीक है, तो आप एक पेपर देख सकते हैं किस पर प्रकार के कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलो हम वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, ज़्यादा समय हम लोग ख़राब नहीं करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं बोर्ड प्रश्न पत्र है 2017 का, किस प्रकार के क्वेश्चन आपके बने आप लोग देखिए बच्चों। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा अच्छी क्रीम में दुग्ध वसा की न्यूनतम मात्रा। जी हाँ, अच्छी जो क्रीम होती है उसमें जो फैट परसेंट रहता है वो न्यूनतम आपका कितना परसेंट पाया जाता है ये सब लोग जानते हैं। कम से कम आपका 26% उसमें फैट रहता है। कितने प्रतिशत? न्यूनतम मात्रा की बात करें तो 26%। दूसरा है बटर वर्कर में पानी को मक्खन से अलग करने के लिए मिलाया जाता है। जी हाँ, बटर वर्किंग जो की जाती है ना, उसमें से मक्खन में से हमको बटर में से पानी अलग करना है, तो उसके लिए हम लोग उसमें क्या मिलाते हैं, ध्यान रखें, उसमें नमक मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है? नमक मिलाया जाता है। दूध को विक्रय हेतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना क्या कहलाता है? ये वाला चैप्टर हमारे आ, नहीं है आपकी बार सिलेबस 2022 में, तो कोई बात नहीं है, फिर भी दूध को विक्रय हेतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना क्या कहलाता है, सब लोग जानते हैं, ये आपका ट्रांसपोर्टेशन कहलाएगा। क्या कहलाता है? ट्रांसपोर्टेशन आपका कहलाएगा। ठीक है ना, ट्रांसपोर्टेशन आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। ठीक है, इसके परिवहन कह सकते हैं हिंदी में, कोई दिक्कत वाले परिवहन कहलाता है, ये भी आप लोग लिख सकते हो। इसके बाद समानता और ऐच्छिक सदस्यता के सिद्धांत है। समानता और ऐच्छिक सदस्यता ये आपके सिद्धांत हैं सहकारिता के। किसके हैं? सहकारिता के सिद्धांत है। जबकि ये वाला चैप्टर भी कृषि अर्थशास्त्र भी हमारे सिलेबस में नहीं है, ये भी आपको अच्छी प्रकार से जानकारी होगी। इसके बाद भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन किस राज्य में होता है? सब जानते हैं भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन यूपी में होता है। कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश स्टेट में सबसे ज़्यादा आपका मिल्क प्रोडक्शन हमारे देश में होता है। तो आपने रिक्त स्थान देखे बच्चों, आपसे कितने बनना है ये आप लोगों ने खुद कर लिया होगा, क्योंकि इसमें से दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी बात दो सन दो बाईस में पूछे नहीं जा रहे हैं, ठीक है। चलिए अब सही विकल्प इसके बाद दूसरे प्रश्न पर दे रखे हैं, सही विकल्प देख सकते हैं आप लोग बच्चों। बकरी की इस नस्ल का मूल स्थान तिब्बत है। तो बच्चा ये इनमें से आपको बताना है कौन सी ऐसी नस्ल है जिसका उत्पत्ति स्थान तिब्बत है। टीगन, अंगोरा, सानेन या मराठी। बताइए आप लोग मगरी बकरी की कौन सी नस्ल आपकी तिब्बत की है। तो बच्चों याद रखें अंगोरा जो नस्ल है ये आपकी तिब्बत की नस्ल है। इसके बाद विश्व में दूध की रानी के नाम से प्रसिद्ध बकरी कौन सी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। विश्व में दूध की रानी के नाम से प्रसिद्ध बकरी जमुनापारी, वीटल, सानेन या अल्पाइन। तो ध्यान रखें विश्व में दूध की रानी के नाम से प्रसिद्ध बकरी है आपकी कौन सी, सानेन। सानेन दुनिया की सबसे अधिक दूध देने वाली बकरी है, इसलिए इसे मिल्क ऑफ क्वीन कहा जाता है। आइसक्रीम में सुवास कारक मिलाया जाना चाहिए। आइसक्रीम वैसे हमारे सिलेबस में नहीं है पर कोई बात नहीं। बारह डिग्री सेल्सियस पर, अठारह डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेल्सियस पर या जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो याद रखें आइसक्रीम में सुवास कारक जो मिलाया जाता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर मिलाया जाता है। दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी होना चाहिए, कितना परसेंट होना चाहिए बताइए आपको। जो दुग्ध चूर्ण होता है मिल्क पाउडर अपने सिलेबस में है, इसको ध्यान रखें। दो प्रतिशत, पाँच प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या अट्ठाईस प्रतिशत। तो याद रखें दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी की परसेंट आपकी दो परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। इंथ्रैक्स <coughs> बीमारी का रोग कारक बताना है। तो एंथ्रेक्स रोग जो बीमारी है किसके कारण होती है बच्चों, जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ या आपका कुपोषण। तो एंथ्रेक्स बीमारी जो है सब लोग जानते हैं ये आपकी बेसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के द्वारा होती है। तो आपने देखा सही विकल्पों में बहुत अच्छे प्रश्न आपके पूछे गए हैं, बहुत अच्छे प्रश्न हैं बच्चों, याद रखिएगा एग्जाम में आपको पता चलेगा कि किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। इसके बाद सही जोड़ी की हम लोग बात करते हैं। सही जोड़ी देखिए आप लोग, आप मिलाइए सही जोड़ी। देखो बाह्य परजीवी देखिए इनमें से कौन सा है, तो बाह्य परजीवी जू है, सब लोग जानते हैं। जू बाहरी मतलब बाहरी शरीर पर रहता है, जू आपने देखा होगा पशु में। इसके बाद फिल्टर पासिंग जीवाणु, जी हाँ कौन सी बीमारी का आपका ये फिल्टर पासिंग जीवाणु है बताइए आप लोग। फिल्टर पासिंग जीवाणु देखते हैं इसको, फिल्टर पासिंग जीवाणु मुझे लगता है ये फिल्टर पासिंग वैसे फाउल पॉक्स जो बीमारी है, इसका फाउल पॉक्स जो बीमारी है ये वैसे विषाणु से होती है, इसको थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया इसने अब, क्योंकि फाउल पॉक्स बीमारी जो होती है किसको, इसको चिकन पॉक्स भी कहते हैं, और ये वायरस के द्वारा होती है, है ना। इससे पहले हमने पढ़ा भी है, लेकिन यहाँ बता रहा है फिल्टर पासिंग विषाणु होना चाहिए मेरे हिसाब से, यहाँ है ना, मेरे हिसाब से यहाँ तक मेरा मानना है, और आप लोग थोड़ा सा चेक कर लें इसको, है ना। चलिए इसके बाद विषाणु टाइप एक रोग कौन सा है, तो विषाणु टाइप जो रोग है न्यू कैसल्स रोग है, क्योंकि इसको हम लोग रानी खेत के नाम से जानते हैं, पता होगा आपको, मैंने पढ़ाया है, रानी खेत कहते हैं इसको, है ना। न्यू कैसल्स इसको, इसको इंग्लैंड में कहा जाता है, इंग्लैंड में इसको न्यू कैसल्स कहा जाता है, क्योंकि इसकी खोज सबसे पहले 1906 में न्यू कैसल्स नामक स्थान पर की गई थी, इसलिए इसको न्यू कैसल्स भी कहते हैं। स्ट्रीप का परीक्षण सब लोग जानते हैं बच्चों, थनैला रोग और क्लास्ट्रीडियम सोवाई ये आपका लंगड़ी रोग का कारक है। तो आपने देखा यहाँ पर सभी जोड़ियाँ आपकी अच्छी प्रकार से मिल गई, कहीं भी किसी को कोई समस्या नहीं आ रही होगी। चलो बढ़ेंगे हम लोग आगे।
नेक्स्ट आपके सत पर देख लीजिए बच्चों, सत सत कितने सही हो रहे हैं आपके। जालोनी नस्ल की भेड़ के पेट पर ऊन नहीं होती, बिल्कुल सही क्वेश्चन है। वैसे भेड़ हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन सही है कि जालोनी नस्ल की जो भेड़ होती है उसकी पेट पर ऊन नहीं पाई जाती है। मैं मैरीनो भेड़ भारतीय नस्ल की भेड़ है, बिल्कुल गलत, क्योंकि मैरीनो तो स्पेन की है। कहाँ की नस्ल है? मैरीनो स्पेन की नस्ल है, इसलिए हमारे यहाँ की नस्ल ये नहीं है बच्चों। इसके बाद यदि हम लोग आगे बात करते हैं, जैसे भेड़ों की संख्या के मान से भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। अगर देखते हैं हम लोग तो तीसरा स्थान ही आता है, फर्स्ट ऑस्ट्रेलिया है अभी भी। गहरी बिछाली पद्धति से अच्छी खाद प्राप्त होती है, जी हाँ, ये मुर्गियों से संबंधित है और इससे अच्छी खाद प्राप्त होती है। इसको डीप लिटर प्रणाली भी कहा जाता है। गहरी विशाली पद्धति को डीप लिटर प्रणाली भी कहा जाता है, ये थोड़ा सा याद रखिएगा आप लोग। मुर्गियों में पसीने वाली ग्रंथियां पाई जाती हैं? जी नहीं, बिल्कुल असत्य होगा ये कि मुर्गियों में पसीने वाली ग्रंथियां नहीं पाई जाती। मुर्गियों में दो चीज़ नहीं पाई जाती, एक तो मुर्गियों में दांत नहीं पाए जाते, दूसरा उसमें पसीने वाली ग्रंथियां नहीं पाई जाती। ये चीज़ आप थोड़ा सा ज़रूर याद रखिएगा। तो आपने ट्रू एंड फॉल्स देखे बच्चों, कितने आपके सही रहे, एक लिए आप थोड़ा याद रखिएगा। भेड़ों से संबंधित प्रश्न हमारी सिलेबस में नहीं है तो इसलिए आप परेशान न होइएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ेंगे हम लोग आगे, प्रश्न किस प्रकार के प्रश्न अब एग्जाम में बने हुए हैं देख सकते हैं आप लोग प्रश्न बच्चों। देखिए सबसे पहले प्रश्न है प्रश्न नंबर पांचवा, मत्स्य बीज खरीदते समय कौन कौन सी सावधानी रखना चाहिए, पढ़ाया है मैंने। या कोई देसी अथवा विदेशी नस्लियों की प्रजातियों के नाम, ये भी आपको अच्छी तरह मालूम होगा। सूकर की कोई चार नस्लें, सूकर हमारे सिलेबस में है नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, सुअर के रोग नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, सुअर सिलेबस में नहीं है तो भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब की बार नहीं है 2022 में, आने वाले तो आगे तो होगा ना, आगे कोई दिक्कत नहीं है इससे, है ना। मांस अथवा ऊन के लिए पाली जाने वाली कोई चार बकरियों के नाम सब जानते हैं। मांस वाली, ऊन वाली, मांस अथवा ऊन वाली एक वाली आपको चार बकरियों के नाम बताना है, सब अच्छी प्रकार से जानते हैं और उनका मूल स्थान भी आपको बताना होगा। उच्च वसायुक्त डेयरी उत्पादों के नाम, उच्च वसायुक्त डेयरी उत्पाद सब लोग जानते हैं, जैसे घी होता है आपका, आपका मक्खन होता है, तो उच्च वसा डेयरी उत्पाद होते हैं, है ना। क्रीम सेपरेटर मशीन के चार भागों के नाम सब जान, लोग जानते हैं, और ये मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है सब लोग जानते हैं, अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर ये कार्य करती है, है ना। चलिए बढ़ेंगे हम लोग आगे बच्चों नेक्स्ट आपके प्रश्नों की ओर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, पशु शरीर में प्रोटीन अथवा कार्बोहाइड्रेट का सब अच्छी प्रकार से लिखते होंगे क्योंकि पहले ही चैप्टर का क्वेश्चन है। हे बनाते समय पोषक तत्वों की हानि, तीन कारण सब अच्छे तरीके जानते हैं कि किस प्रकार से पोषक तत्वों की हानि होती है। भारत में साइलेज के कम प्रचलन के कारण, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है, सब मैंने पढ़ा रखा है, आप लोग देख सकते हैं हमारी प्ले लिस्ट में जाके वीडियो को। उत्तम दुधारू गाय के लक्षण सब लोग जानते हैं। पशु की जांच करते समय जांचकर्ता में आवश्यक कोई तीन विशेषताएं या जांचकर्ता में कौन कौन से गुण होना चाहिए, वो क्वेश्चन है आपका। फिर एक गाभिन गाय के आपके लक्षण दे रखे हैं, बहुत अच्छा है, गर्भवती गाय के जो लक्षण होते हैं वही है। पशु की जांच की प्रमुख विधियां कौन कौन सी विधियां हैं और किस विधि में पूर्वजों के गुण देखे जाते हैं। इसके बाद पशु चिकित्सा में प्रयुक्त निम्नलिखित उपकरण, जैसे आपका उपकरण आए हैं, देखो कौन कौन से उपकरण हैं।
बर्डे कैस्ट्रेटर, डोकिंग मशीन, ड्रेचिंग बोतल और कैंची। बहुत अच्छे आपके देखा, बर्डे जो कैस्टर बधिया करने के लिए, डोकिंग मशीन दवाई पिलाने के लिए होता है, सॉरी ड्रोकिंग मशीन पूंछ काटने का होता है, ड्रेचिंग बोतल दवाई पिलाने के लिए और कैंची आपकी खाल मांस काटने के लिए का उसका उपयोग किया जाता है। पशुओं को सुई द्वारा दवा देने की कौन कौन से तरीके हैं, वो ये भी बहुत अच्छा प्रश्न। पुल्टिस का अर्थ ये थोड़ा पता नहीं होगा पुल्टिस का बच्चों को। पशुओं को स्वस्थ रखने के लिए प्रतिदिन कौन सी चार प्रमुख सावधानियां रखना चाहिए, बहुत अच्छा प्रश्न है कि पशुओं को स्वस्थ हम लोग किस प्रकार से रख सकते हैं। स्वस्थ पशु के लक्षण पूछें, बहुत अच्छा प्रश्न। रबड़ी की परिभाषा पूछिए और उसका संगठन भी पूछा है। दही के अवांछनीय वांछनीय गुण पूछे, बहुत अच्छे प्रश्न आपके पूछे गए। एक भी ऐसा प्रश्न है जो मैंने नहीं पढ़ा है, सिंगल क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं मिल रहा होगा तो आपने पढ़ा होगा। आइसक्रीम ये अपने सिलेबस में नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, कुल्फी नहीं है सिलेबस में तो इनकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप लोग देख सकते हैं कि इस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सिलेबस का मतलब सन 2022 के अब की बार नहीं पूछे जा रहे हैं, कुछ चैप्टर कोरोना की वजह से अब की बार हट गए हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मीठे संघनित दूध का औसत संगठन लिखिए और संघनित दूध के कोई दो उपयोग लिखिए, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। शुद्ध दूध तथा चूर्ण का औसत संगठन पूछा, दुग्ध चूर्ण का औसत संगठन पूछा, क्या क्या पाया जाता है, औद्योगिक स्तर पर दुग्ध चूर्ण बनाने की कोई दो विधियों के नाम पूछें। सब लोग जानते हैं ड्रम शुष्कन विधि होती है और एक फुहार शुष्कन विधि होती है, दोनों विधि से दुग्ध चूर्ण बनाया जाता है। इसके बाद बात करें प्राकृतिक विधि से अंडे सेने के लाभ लिखिए और दोहानियाँ, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। इंक्यूबेटर से अंडे सेने के समय आवश्यक कोई पांच सावधानियां, ये भी मैंने पढ़ा है। दोनों प्रश्न आपको पता है, अठारहवां प्रश्न दोनों मैंने आपको अच्छी प्रकार से पढ़ा रखा है, आप लोग देख सकते हैं। कुक्कुट आहार में सम्मिलित किए जाने वाले किन्हीं पांच पदार्थों के नाम एवं इस आहार में जल का महत्व बताइए, बहुत अच्छा प्रश्न ये पूछा है। अथवा मुर्गियों का आहार निश्चित करने के सिद्धांत पूछें। और बीसवां प्रश्न है मुर्गियों में टीकाकरण का महत्व, निम्नलिखित ऐसी कोई चार बीमारियों के नाम लिखिए जिनमें टीकाकरण से बचाव होता है। और लास्ट है खूनी दस्त या कॉक्सीडियोसिस रोग के लक्षण, रोकथाम एवं उपाय बताइए। तो बच्चों आप देख सकते हो सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं मिल रहा है आपको जो मैंने नहीं पढ़ाया है, इसलिए आप लोग इसी प्रकार से तैयारी करते चलें, मेहनत करते चलें, आपके लिए मेहनत बहुत काम आएगी आगे चल के। ठीक है बच्चों, चलिए आप पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम आपके साथ हैं। बाकी आप लोग अपने आप का आकलन करना बहुत ज़रूरी है, अनुभव लेना बहुत ज़रूरी है। पुराने क्वेश्चन पेपर आप सॉल्व करने से मुझे यहाँ तक लगता है आप बहुत बेहतर एग्जाम में करके आ गए। ठीक है बच्चों, तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम नए वीडियो में। तब तक बच्चों आप लोग अगर नए हैं हमारे चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल, तब तक के लिए बच्चों नमस्कार।